आज हम करेंगे English का चैप्टर नंबर 9 का Book Work. चलिए शुरू करते हैं। Talk to your partner and say whether the following statements are true और फॉल्स। हमें बताना है कि जो स्टेटमेंट दी गई है वो ट्रू है या फॉल्स। तो सबसे पहले देखिए, no animal can survive without water. ये तो सच बात है कि कोई भी जानवर है जो वो पानी के बिना नहीं रह सकता, इसलिए true. Deserts are endless sand dunes. जो रेगिस्तान होते हैं क्या वो कभी ख़त्म नहीं होते? ऐसी कोई बात नहीं है, ये गलत है, false. Most snakes are harmless, true. जो ज़्यादातर जो स्नेक्स होते हैं वो कम नुकसान पहुंचाने वाले होते हैं, थोड़े ही कोई सांप होते हैं जो ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो इसलिए ये ट्रू है। Snakes can not hear but they can feel vibrations through the ground. ये तो सही है, ट्रू, कि वो जो उनके जो कान होते हैं उनसे उन्हें सुनाई नहीं देता, स्नेक्स के कान होते ही नहीं हैं, तो वो सिर्फ जो वाइब्रेशंस होती हैं उससे फील करते हैं कि यहाँ पर कोई है मेरे आसपास। Camels store water in their humps, false. वो क्या करते हैं, अपने जो हम्प्स होते हैं उनके, उनमें वो पानी स्टोर नहीं करते, बल्कि उनके अंदर फैट होता है जो उन्हें नरिशमेंट देता है। नेक्स्ट है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद है B part, read the words या phrases in the box with your partner, find their meaning in the dictionary. हमें क्या करना है, कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इन सभी का मीनिंग देखना है और इनमें फील करना है जो भी ब्लैंक्स दिए गए हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। All animals in forest and deserts struggle to dash in dash conditions. मतलब कि अब इसमें देखिए क्या आएगा, all animals in forest and deserts struggle to survive in harsh conditions. मतलब कि वो सर्वाइव करने के लिए मेहनत करते हैं बहुत ज़्यादा, तो वो स्ट्रगल करते हैं जो वहाँ के जानवर होते हैं, कैसी बहुत बेकार कंडीशन में भी रहने के लिए अपने आप को वो ढाल लेते हैं, वो उसके लिए स्ट्रगल करते हैं। Though most of the animals are harmless, बहुत से जो जानवर होते हैं वो नुकसान पहुंचाने वाले नहीं होते। Some are dangerous when threatened, लेकिन कुछ होते हैं जो बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं, वो भी तब जब उन्हें डराया जाए। If an intruder is noticed they attack और बाइट टू सेव देमसेल्व्स। मतलब कि अगर कोई जानवर या कोई भी इंसान हो, अगर उन्हें छेड़ता है तो वो क्या करते हैं, उसको काटते हैं अपने आप को बचाने के लिए। They struggle continually for food and water. वो क्या करते हैं, स्ट्रगल करते रहते हैं, किसके लिए, खाना पाने के लिए और पानी के लिए।
Some animals are called predators because they dash on other animals. जो क्या होते हैं एनिमल्स, प्रीडेटर्स होते हैं कुछ एनिमल्स, क्योंकि वो क्या करते हैं, दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। मतलब कि कुछ जो प्रीडेटर्स मतलब जो दूसरे जानवर को मारकर अपना खाना बनाते हैं, तो कुछ ऐसे जानवर होते हैं जो दूसरे जानवर पर डिपेंडेंट होते हैं, उन्हें ही अपना खाना बनाते हैं। चलिए नेक्स्ट exercise देखते हैं। Look at this sentences. Deserts are the driest place on earth. जो डेजर्ट होते हैं वो क्या होते हैं, सबसे सूखे स्थान होते हैं। और gerbils spend the hottest part of the day in cool underground burrows. और जो गर्बिल्स होते हैं वो क्या करते हैं, अपना ज़्यादातर समय गर्मी में ज़मीन के नीचे बिताते हैं। Now form pairs, ask questions using a suitable form of the word in brackets, try to answer the question too. अब इसमें क्या कहा गया है, देखिए हर एक जो ये है सेंटेंस है, इसके लास्ट में ब्रैकेट में एक वर्ड दिया गया है। जैसे कि फर्स्ट में है टोल, लास्ट में, सेकंड में है फास्ट, कोल्ड, ऐसे ही ये वर्ड्स दिए गए हैं। हमें क्या करना है, इन वर्ड्स को जो सेंटेंस हम कंप्लीट करेंगे हमें आंसर भी देना है जो क्वेश्चन पूछा गया है, और इस वर्ड को भी यूज़ करना है उस आंसर के अंदर। तो देखिए सबसे पहले है जैसे which animal is the tall, तो सबसे जो मतलब कि लंबा जानवर है वो कौन सा है। टोल का मतलब लंबा, हाइट किसकी सबसे ज़्यादा लंबी होती है, तो वो है giraffe. Giraffe is the tallest animal. Which animal runs fast, leopard runs the fastest. ये क्या चीज़ है, ये किस लिए दिए गए हैं, ताकि आप लोगों की नॉलेज इंक्रीज़ हो। तो आप इसको अच्छे से पढ़िए और याद रखिए, ताकि आप अगर फ्यूचर में आपकी नॉलेज इंक्रीज़ होती रहे इन चीज़ों से। इसीलिए हमें ये सभी चीज़ें छोटी क्लासेस से दी जाती हैं, ताकि हम बड़े होकर हमें प्रॉब्लम ना हो, छोटी-छोटी चीज़ों का हमें पता हो। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which place on earth is the dash और द कोल्ड, मतलब कि हॉट, सबसे हॉटेस्ट प्लेस बताना है अर्थ पे और कोल्डेस्ट। हॉटेस्ट प्लेस है इल अजीजिया इन लीबिया, जो लीबिया के अंदर है वो सबसे हॉटेस्ट, अ, पार्ट है, प्लेस है अर्थ पर। और Vysotsk in Russia is the coldest, ये सबसे कोल्डेस्ट पार्ट है, रशिया के अंदर है ये जगह जो कि सबसे कोल्डेस्ट है। Which animal is the large, largest animal कौन सा है, blue whale is the largest animal, सबसे बड़ा जानवर। Which is the Tallest mountain, tall mountain in the world. Mount Everest is the tallest mountain in the world. सबसे ऊंचा पहाड़ कौन सा है? Mount Everest. Which is the dash rainy place on earth. Rainy, सबसे रेनी प्लेस कौन सा है? मयारम मेघालय में है जो, वो सबसे रेनिएस्ट प्लेस है अपने अर्थ पर। Which is the oldest old living animal, तो कौन सा है? जाइंट टोर्टोइज। सबसे पुराना जानवर कौन सा है? Giant tortoise is the oldest living animal. मतलब कि जो बहुत पहले से रहता आ रहा है, जिनकी प्रजातियां, वो एक टोर्टोइज है, जाइंट टोर्टोइज, जो सबसे पुरानी प्रजाति है जानवरों की। नेक्स्ट है look at this sentences. Most snakes are quite harmless but a few are poisonous. हमें ये देखिए क्या कहा गया है, पहली लाइन का मतलब क्या है, जो बहुत सारे जानवर होते हैं, most snakes are quite harmless, come harmless होते हैं, मतलब कि कम नुकसान पहुंचाते हैं, कुछ ही होते हैं जो पॉइजनस होते हैं, जहरीले होते हैं। Most snakes lay egg but the rattle snake gives birth to its young. ज़्यादातर जो सांप होते हैं वो अंडे देते हैं, लेकिन रैटल स्नेक जो होता है वो क्या करता है, अपने बच्चों को सीधा जन्म देता है, वो अंडे नहीं देता। तो हमें क्या करना है, now write five sentences like this using most and the clues below. हमें क्या करना है, जो हमें नीचे सेंटेंस दिए गए हैं उनमें जैसे ये सिंपल दिया गया है तो उसमें हमें मोस्ट का यूज़ करना है, मोस्ट वर्ड का यूज़ करके उस सेंटेंस को दोबारा से बनाना है। जैसे कि पहला है ninety percent of people are honest, ten percent are dishonest. जैसे कि इसमें पहले दिया गया तो हम इसको मोस्ट लिखकर यूज़ करके फिर बनाना है। जैसे कि अब क्या बनेगा इसका, most people are honest but about ten percent are dishonest. तो हमने इसमें मोस्ट का यूज़ किया। ऐसे ही नेक्स्ट में lots of fruit have plenty of sugar, जो ज़्यादातर फ्रूट होते हैं उनमें शुगर कम होता है, but some citrus fruit are low in sugar. मतलब कि जो फ्रूट्स होते हैं उनमें शुगर होती है लेकिन वो नुकसान नहीं पहुंचाती है। शुगर होती है सब में, लोट्स ऑफ फ्रूट्स में, लेकिन कम, कुछ ही ऐसे फ्रूट होते हैं जिसमें शुगर बहुत कम होती है, मतलब कि होती नहीं है, मीठे नहीं होते हैं। तो हमें इसमें यूज़ करना है मोस्ट का। Most fruits have plenty of sugar but some citrus fruits have less sugar. Next है every soft drink except this one has lots of empty calories. तो इसका क्या बनेगा, most of the soft drinks except this one have lots of empty calories.
इसी तरह नेक्स्ट है the majority of films are romances, a few are on other topics. तो इसका बनेगा most films are romances but a few are on other topics. Next है a majority of people agree that he is a good leader, just a few disagree. मतलब कि क्या कहा है, जो बहुत सारे लोग हैं वो एग्री करते हैं कि ये एक अच्छा लीडर है, लेकिन कुछ हैं जो नहीं करते। तो इसका बने most people agree that he is a good leader but a few disagree. चलिए नेक्स्ट exercise करते हैं। Look at this sentences, animals can not survive for long without water. जो जानवर है वो ज़्यादा टाइम नहीं रह सकते बिना बिना पानी के। और उसके बाद है so desert animals have to find different ways of coping. तो जो जानवर है उन्होंने क्या किया है, रेगिस्तान में बहुत से अलग तरीके खोज लिए हैं, अपने आप को वहाँ पर ढाल लिया है, वहाँ पर रहने के लिए ऐसे तरीके खोजे हैं। क्या करना है अब इसमें, the first sentence says what can not happen और be done, the second tells us what you must therefore be done, what is it necessary to do. Complete these sentences using cannot and have to या has to. हमें क्या करना है, हमें जो ये सेंटेंस दिए गए हैं नीचे, जो इनके अंदर जो फिलिंग द ब्लैंक्स है वो हर एक क्वेश्चन में दो हैं, उन दोनों में एक में तो कैन not use करना है और दूसरे में have to या हैज़ टू में से कोई एक यूज़ करना है। तो चलिए इन सभी को फील करते हैं। पहला है you can not reach the island by land और air, you have to go by boat. इसका मतलब है कि अगर आपको आइसलैंड पर पहुंचना है तो आप चलकर या फिर हवा से नहीं जा सकते, बाय एयर नहीं जा सकते, आपको बोट की ज़रूरत ही पड़ेगी। उसके बाद है we can not see bacteria with our eyes, we have to look at them through a microscope. बिल्कुल सच है कि जो बैक्टीरिया होते हैं उन्हें हम आइज से नहीं देख सकते, उसके लिए हमें माइक्रोस्कोप की ही ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट है he can not have a new bicycle now, he has to wait till next year. क्या कह रहा है ये कि जो नई बाईसाइकिल अगर आपको लेनी है तो वो अभी आप नहीं ले सकते, उसके लिए आपको अगले साल तक वेट करना ही पड़ेगा। Old people often can not hear very well, They have to use a hearing aid. इसका मतलब है सेंटेंस का कि जो बूढ़े लोग होते हैं उन्हें अपने कानों से पूरा सुनाई नहीं देता, तो उन्हें किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी? जो मशीन होती है कान में लगाने की जिससे सुनाई देता है, उसकी ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट है road users can not do what they wish, they have to follow the traffic rules. Road users मतलब कि जो बाइक वगैरह चलाते हैं, हम सभी आ गए इसमें, जो भी रोड का यूज़ करता है उनकी वो अपनी मर्जी से वहाँ पर रोड पर कुछ भी नहीं चला सकते। ऐसे ही कोई लाइन तोड़ रहा है, कोई रेड लाइट क्रॉस कर रहा है, उसे क्या करना पड़ेगा? ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना ही करना पड़ेगा। She has to accept this decision, she can not question it. इसमें अब देखिए ये एक ऐसा सेंटेंस है जिसमें आप दोनों यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग तरीके से। अगर यहाँ पर आप कर दें she can not accept this decision, she has to question it, इसका मतलब हो जाएगा कि उसे इस डिसीजन को नहीं मानना चाहिए, उसे इसके लिए क्वेश्चन करना ही चाहिए उस लड़की को, जो भी जिसकी भी यहाँ पर बात हुई है। लेकिन अगर हम जैसे हमने लिखा गया अगर उसको ऐसे ही पढ़ें तो अब क्या बनेगा, she has to accept this decision, उसे ये बात माननी ही पड़ेगी, जो भी बात है वो माननी ही पड़ेगी, वो उसके लिए क्वेश्चन नहीं कर सकती। तो इसमें हम दोनों ही तरीके से इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है you can not believe everything you hear, you have to use your own judgement. मतलब कि तुम्हें हर एक बात पर विश्वास नहीं करना चाहिए जो भी तुम सुनती हो, तुम्हें खुद पहले उसके बारे में सोचना चाहिए कि ये सही है या नहीं, तभी उसके ऊपर जजमेंट देनी चाहिए। तो इसका ये बन गया कैन नॉट और बाद में आ गया हैव टू। तो इसी के साथ हमारे जो ये solution था इस बुक चैप्टर का वो कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं या कोई सजेशन है कुछ भी। चलिए, thank you so much. Video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.